हेलो गाइस, मैं हूं हरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अपना कोचिंग सेंटर। एक बार फिर से आप लोग को स्वागत करता हूं गाइस आज तहे दिल के साथ आज के सेशन में। और ये हमारा सेशन है डेली डोज का टेन गाइस। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस सेशन के माध्यम से हम लोग इडियम फ्रेजेज और आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस के फाइव फाइव वर्ड्स का प्रैक्टिस सेट करते हैं। तो चलिए गाइस इस प्रैक्टिस करते हैं आज का सेशन को। सबसे पहले हम लोग देखते हैं गाइस इडियम एंड फ्रेजेस के वर्ड्स का। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो गाइस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन घंटी को भी ऑन कर लीजिएगा। और पीडीएफ आप लोग को इनका फ्री ऑफ कॉस्ट चाहिए तो गाइस हमारा टेलीग्राम चैनल चलता है अपना कोचिंग सेंटर के नाम से, जरूर ज्वाइनिंग कर लीजिएगा। ठीक है, पूरी प्रोसीजर आप लोग को स्क्रीन पर दिख रही है। चलिए गाइज आज का हमारा पहला इडियम ऑफ फ्रेजेज है सेंटेंसेस में, जिसे हाईलाइट आप लोग देख रहे हैं येलो कलर से। The king had been made to eat humble pie. तो यहाँ जो आप लोग को हाईलाइट किया गया है येलो कलर से guys, eat to eat humble pie, ये इडियम यूज हुआ है। इसका मतलब बताना है चार ऑप्शन में से सही मीनिंग क्या होगा। देखिए हिंट्स के तौर पर आप लोग को दे दिया गया है गाइस, ईट हम्बल पाई का मतलब होता है हिंदी मीनिंग अपनी किए के लिए क्षमा मांगना। जी गाइस इसका बिल्कुल सही जवाब होगा option number D is the correct answer होगा। मिला लीजिएगा, जो भी बच्चे SSC, CGL, CHSL और MTS की तैयारी कर रहे हैं उन बच्चों के लिए ये सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्किप नहीं कीजिएगा, पूरा सेशन लगाइएगा, इंप्रूव हो जाएगा आप लोग का idiom phrases and one word substitutions के वर्ड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं guys. He was given Hobson choice by the employer. तो यहाँ आप लोग का जो यूज हुआ है हॉब्सन चॉइस इडियम, ये मतलब बताइए क्या होगा। हॉब्सन चॉइस का मीनिंग निकलता है व्यवहारिक रूप से विकल्प नहीं होने की स्थिति। जी इसका सही जवाब होगा option number B is the correct answer हो जाएगा, मिला लीजिएगा, है ना, not real choice at all. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, he has a very nice manner but you would better take what he says with a grain of salt. तो यहाँ जो इडियम यूज हुआ है guys with a grain of salt, इसका सही मीनिंग आप लोग को बताना है क्या होगा। तो इसका बिल्कुल सही जवाब होगा option number A is the correct answer होगा, मिला लीजिएगा, ऑप्शन ए सही जवाब होगा। ठीक है, with a grain of salt का मतलब निकल कर आता है गाइस चार ऑप्शन में से जो सही जवाब है option A, to listen to something with considerable doubt, यानी कि जो डाउट से, जो समस्या से संबंधित कोई चीज हो उसको सुनना, with a grain of salt कहलाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है गाइस आप लोग के बीच में, I think it is a square deal. तो यहाँ जो यूज हुआ है अ स्क्वायर डील, इसका मीनिंग आप लोग को बताना है, ये एक इडियम है गाइस।
स्क्वायर डील का हिंदी मीनिंग निकल कर आता है ईमानदारी भरा बर्ताव या काम। जी गाइस, इसका बिल्कुल सही जवाब होगा option number A is the correct answer हो जाएगा, अ फेयर बार्गेन। ठीक है, इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए, और हमारा आखिरी जो वर्ड इडियम एंड फ्रेजेज के शब्द है गाइस, पांचवा, Rohit will have to mend his way wants to keep his job. तो यहाँ जो यूज हुआ है मैंड his way idiom, इसका सही मीनिंग क्या निकल कर आएगा गाइस? चार ऑप्शन आप लोग को बीच दिए गए हैं और यहाँ मीनिंग है आपका मैंड वंस वेज का मतलब होता, होता है गाइस अपनी आदत या रास्ता सुधारना। जी गाइस, इसका बिल्कुल सही जवाब होगा option number C is the correct answer जो होगा, मिला लीजिएगा, है ना, इम्प्रूव हिज हैबिट्स, यानी कि अपनी आदत या रास्ता को सुधार लेना। तो ये हुए हैं आज के हमारे फाइव इडियम एंड फ्रेजेस के वर्ड। अब देख लेते हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस के वर्ड। पहला है और सेंटेंस है हमारा, one who in one who is different indifferent to pleasure और पेन। वो जो व्यक्ति जो प्लेजर यानी खुशी और दुख से किसी को किसी से मतलब नहीं रखता है, उसके लिए समान है, वो क्या कहलाता है? चार ऑप्शन आप लोग के बीच दिए गए हैं, सही आंसर कमेंट कीजिए कमेंट बॉक्स में गाइज। जी गाइज, बिल्कुल सही जवाब होगा option number A is the सही आंसर हो जाएगा, है ना, करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा स्टोइक। जो व्यक्ति को सुख या दुख दोनों समान लगता है या प्रभावित नहीं होता है उसे स्टोइक कहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टू है guys, lasting only for a moment, इसका सही मीनिंग क्या निकल कर आएगा गाइज, यानी अंतिम क्षण में। जी गाइज, इसका बिल्कुल सही जवाब होगा option number B is the correct answer का मोमेंटरी बोलते हैं, है ना, क्षणिक जिसको कहा जाता है हिंदी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है आप लोग के बीच में, to seize control of a vehicle in order to force it to go to a new destination और डिमांड समथिंग। देखिए किसी व्हीकल यानी किसी भी वाहन को या किसी भी जहाज बोलिए वाहन होइए, उसको सीज कर लेना है और आपको उसको नए स्थान में ले जा, फोर्सफुली तरीके से ले जाना और किसी चीज़ की डिमांड कर देना, ये क्या कहलाता है? चार ऑप्शन आप लोग को बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिएगा जी। जी जी, बिल्कुल सही जवाब होगा option number C is the correct answer, जो हाईजैक कहते हैं, है ना, हाईजैक कर लेना। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड है, फोर्थ है guys, that which last for a short time, इसको क्या कहते हैं गाइज एक वर्ड में ये बताइए। चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिए।
जी गाइस बिल्कुल सही जवाब होगा option number B is the correct answer हो जाएगा। ट्रांजिटरी, ट्रांजिटरी का हिंदी मीनिंग निकल कर आता है आपका, अ, क्षणिक, ठीक है ना, क्षणिक निकल कर, अ, क्षणिक मतलब कि थोड़े समय के लिए क्षणिक हो गया है ना, ठीक है, ये क्षणिक वाला। देखिए गाइस थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है इस सेशन में आप लोग को। देखिए क्षणिक इसका मीनिंग भी हो गया थोड़ा, इस समय के लिए क्षणिक यूज हुआ है। और यहाँ आप लोग को एक क्वेश्चन मैंने प्रैक्टिस कर, करवाया अभी, last only for a moment, इसका भी मतलब होता है, अ, क्षणिक, यानी कि अंतिम समय में, याद रखिएगा, तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। अब पांचवा हमारा आज का लास्ट सवाल है गाइस, रेडी टू बिलीव एनीथिंग, इसको एक वर्ड में क्या कहेंगे गाइस? चार ऑप्शन आप लोग के बीच है, सही आंसर कमेंट कीजिए कमेंट बॉक्स में। जी गाइस बिल्कुल सही जवाब होगा option number C is the correct answer होगा, क्रेडुलस। क्रेडुलस का मतलब हो जाता है जो आसानी से किसी बात पर विश्वास कर ले, रेडी टू बिलीव एनीथिंग। तो ये आज का सेशन आप लोगों को कैसा लगा गाइस, कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर कमेंट कीजिएगा और वीडियो लाइक कर दीजिएगा, साथ में दोस्तों की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये सेशन। हमारे सेशन पे लगातार बने रहने के लिए गाइज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन की घंटी को भी ऑन कर लीजिएगा, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।